देखो मोन्टू, ये सिमेट्रिकल पोजीशन कैसे है, इसको तुम दो तरीकों से चेक कर सकते हो। पहले मैं इसको बराबर भागों में काट रहा हूँ, क्या ये कट रहा है बराबर भागों में? ये बिल्कुल कट रहा है। इसका मतलब ये क्या है? सिमेट्रिकल। आधा बी आर इधर, आधा बी आर इधर, आधा एफ इधर, आधा एफ इधर, और आधी रिंग इधर, आधी रिंग इधर। तो ये एक पहला तरीका एक पता चल गया कि सिमेट्रिकल पोजीशन है। दूसरा तरीका है कि अगर मैं बी आर के एक नंबर दे दूँ तो टू थ्री फोर फ्लोरो को चार नंबर मिलेगा, और वापस से अगर मैं फ्लोरो को वन नंबर दे दूँ तो ब्रोमो को फोर नंबर मिलेगा। तो बट पोजीशन सिमेट्रिकल है। जब पोजीशन सिमेट्रिकल होती है तो हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करते हैं। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ए बी सी डी में बी पहले आता है, एफ बाद में आता है, तो इसका एक नंबर मिलेगा और इसका फोर नंबर मिलेगा। और छः कार्बन सदस्य की रिंग है, तो बस लिख लेते हैं नाम, वन ब्रोमो फोर फ्लोरो, ये साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन। अब अनसिमेट्रिकल पोजीशन, पहला तरीका यही है, इसको काट के देखो बीच में से, क्या ये बराबर भागों में कट रही है? नहीं कट रही, क्योंकि अगर यहाँ पर देखोगे तो ये अलग पार्ट है इस रिंग में, ये देखो ये पार्ट अलग है, इसलिए ये अनसिमेट्रिकल है। जब पोजीशन अनसिमेट्रिकल होती है we will follow lowest number rule. अब लोवेस्ट नंबर रूल क्या होता है, चलो देखते हैं। सबसे पहले अपन तीनों को नंबर देंगे, तीनों के नंबरिंग के हिसाब से नंबरिंग करेंगे। सबसे पहले मैं नाइट्रो को एक दे देता हूँ, तो टू थ्री फोर। तो यहाँ पर नाइट्रो को एक देने से क्या स्टार्टिंग आई, क्या क्या नंबर मिले, वन, ब्रोमो को थ्री और मिथाइल को फोर। अब मैं ब्रोमो को देता हूँ one, one two three four five. तो वापस से यहाँ पर वन ब्रोमो को मिल गया, टू मिथाइल को मिल गया और फाइव नाइट्रो को मिल गया। अब मैं वापस से मिथाइल को वन देता हूँ, तो मेरे को टू इसको देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से अगर मैं जाऊँगा तो नंबरिंग पे ये सब ज़्यादा आ जाएंगे, अपन को कम नंबरिंग देना है ब्रोमो को, तो वन टू ब्रोमो को और थ्री और फोर। तो देखते हैं कि वन मिल गया मिथाइल को, टू मिल गया ब्रोमो को और फोर मिल गया नाइट्रो को। तो हम इस नंबरिंग को सिलेक्ट करेंगे। हमने तीन तरह से नंबरिंग की है और तीनों को एक एक नंबर दिया है। पहले इसको एक नंबर दिया है और उसके हिसाब से नंबरिंग की है, फिर ब्रोमो को एक नंबर दिया है और उसके हिसाब से नंबरिंग की है, फिर मिथाइल को एक नंबर दिया है और उसके हिसाब से नंबरिंग की है। तो सबसे लेस्ट नंबर कौन सा है? क्या वन थर्टी फोर लेस्ट होता है? सबसे कम वन थर्टी फोर होता है क्या? नहीं होता।
One thirty five, one twenty five, ये भी नहीं होता। सबसे कम तो वन ट्वेंटी फोर होता है, जो कि लोवेस्ट नंबर रूल है। तो बस इसका नाम कर लो। वन नंबर किसको माना था? मिथाइल। टू पे ब्रोमो को और फोर पे नाइट्रो को। तो यहाँ पे वापस नंबरिंग तो इस हिसाब से होगी, बट नोमेनक्लेचर में वापस वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होगा, जैसे two bromo one methyl four nitro cyclohexane. समझ में आया अब तो? पक्का? चल, अगर आ गया समझ में तो कमेंट में लिख दो यस सर, नहीं आया है तो फिर से समझाएं, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन गलत मत करके आना, A I triple E two thousand nineteen में आया हुआ है, या फिर कह सकते हैं जेई मेंस टू थाउजेंड नाइनटीन, ठीक है। ये फिर नीट में आएगा, गलत मत करके आना। इस तरह से आया था जब ये, ये हुआ था, यहाँ पे गोला था तो यहाँ पे सब सेम हो जाएगा, यहाँ पे साइक्लोहेक्सेन की जगह बेंजीन हो जाएगा। तो बस यही क्वेश्चन सेम टू सेम था। ओके चलो।